मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. चलिए बढ़ते हैं आज दोपहर तक की बिहार सहित देश की प्रमुख खबरों की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लॉन्च किया नेशनल digital health mission. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 74वें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किला से देश को संबोधित करते हुए देश भर में नेशनल digital health mission को लॉन्च किया। उन्होंने नेशनल digital health mission की बात करते हुए कहा कि यह देश के लिए एक बहुत ही बड़ा अभियान है जो आज से शुरू होने जा रहा है। आपको बता दें कि इस नेशनल digital health mission के तहत डॉक्टर की डिटेल्स के साथ देश भर में स्वास्थ्य सेवाओं की जानकारी एक ऐप पर उपलब्ध होगी। इस ऐप को डाउनलोड करके आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसके बाद आपको एक हेल्थ आईडी मिलेगा। इससे होने वाले ट्रीटमेंट और टेस्ट की पूरी जानकारी डिजिटल सेव करनी होगी ताकि इसका रिकॉर्ड रखा जा सकेगा। जब आप किसी भी अस्पताल या डॉक्टर के पास इलाज कराने जाएंगे तो साथ में आपको सारे पर्चे और टेस्ट रिपोर्ट नहीं ले जानी पड़ेंगी। डॉक्टर कहीं से भी बैठकर आपके यूनिक आईडी के जरिए आपका सारा मेडिकल रिकॉर्ड देख सकेगा। भारत में कोरोना संक्रमितों की संख्या पहुंची 25,26,192 पर। सुबह 8 बजे की रिपोर्ट के अनुसार पूरे भारत में पिछले 24 घंटे में 65,002 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। इसके साथ ही पूरे देश में कोरोना संक्रमण की संख्या 25,26,192 हो गई है। इनमें से 18,08,936 कोरोना मरीज ठीक होकर घर लौट चुके हैं, जबकि 6,68,220 कोरोना केस पूरे देश में अभी एक्टिव हैं। पिछले 24 घंटे में 996 संक्रमित मरीजों ने कोरोना से जान गंवाई है। इस संख्या के साथ ही देश भर में कोरोना से जान गंवाने वालों की संख्या कुल रूप से 49,036 हो गई है। पिछले 24 घंटे में 8,68,679 सैंपल की जांच देश भर में की गई है। लोजपा बिहार सरकार से ले सकती है समर्थन वापस। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले बिहार एनडीए में उठापटक तेज हो गई है। जदयू और लोजपा लगातार एक दूसरे पर आक्रामक नजर आ रही है। दिल्ली से अचानक पटना पहुंचे लोजपा सुप्रीमो चिराग पासवान ने आज लोजपा की आपात बैठक बुलाई है। मिल रही खबर के अनुसार बैठक में नीतीश सरकार से समर्थन वापस लेने पर विचार किया जा सकता है। हालांकि लोजपा द्वारा नीतीश सरकार से समर्थन वापस लेने से सरकार के विश्वास मत पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि विधानसभा में लोजपा के विधायकों की संख्या केवल 2 है। सुशील कुमार मोदी का लालू यादव पर तंज, कहा आपने तो अस्पताल में सुई और रुई भी नहीं छोड़ा था। बिहार में कोरोना काल में स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर राजनीतिक बयानबाजियां तेज हो गई हैं। कुछ दिन पहले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने बिहार की स्वास्थ्य व्यवस्था पर बड़ा हमला बोला था। राजद सुप्रीमो ने ट्वीट करके कहा था कि बिहार के अस्पतालों में रुई और सुई भी मिल जाए तो भगवान का शुक्रिया अदा कर देना रे भाई। इसके बाद जदयू ने भी राजद पर कई तीखे बयान दिए थे, लेकिन अब उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी भी इस बयानबाजी में कूद पड़े हैं। सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि लालू प्रसाद को वे दिन याद आ रहे हैं जब ना स्कूल में पढ़ाई होती थी ना अस्पताल में दवाई मिलती थी, लेकिन उनके आवास पर नाच भी होता था और कुर्ता फार होली भी होती थी। बिहार छप्पर फूस लालटेन वाली बदहाली से बाहर आ गया, लेकिन लालू प्रसाद पुराने मुहावरे में अटके हैं। उन्हें ट्वीट करके कहा कि लालू राबड़ी की सरकार बिहार के अस्पतालों में रुई सुई भी नहीं छोड़कर गई थी, जबकि आज सभी कोविड अस्पतालों में मरीज के बेड तक पाइप से ऑक्सीजन पहुंचाने के इंतजाम कर दिया गया है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गांधी मैदान में फहराया तिरंगा, दिए कई तोहफे। 74वें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गांधी मैदान में तिरंगा फहराया। कोरोना संक्रमण के चलते इस बार सिर्फ पास धारक ही गांधी मैदान समारोह में पहुंचे। आम जनता के लिए इस बार प्रवेश वर्जित था। इस बार झांकियां भी नहीं निकली। नीतीश कुमार ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर पंचायत और नगर निकाय शिक्षकों को नई नियमावली का तोहफा दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि इन शिक्षकों की बेहतर सेवा शर्त के लिए नई नियमावली बनाई जा रही है, इसे शीघ्र ही लागू किया जाएगा। इन शिक्षकों को कर्मचारी भविष्य निधि का भी लाभ दिया जाएगा। इसके अलावा सीएम नीतीश ने घोषणा की कि ग्राम पंचायतों में नए स्थापित उच्च माध्यमिक विद्यालयों में 33,916 शिक्षकों की नियुक्ति का विज्ञापन शीघ्र जारी होगा। उन्होंने यह भी घोषणा किया कि विश्वविद्यालय सेवा आयोग को 4000 विश्वविद्यालय कॉलेज शिक्षकों की नियुक्ति के लिए एक माह के अंदर अधियाचना भेज दी जाएगी। नीतीश कुमार ने कहा कि राज्य में 4997 नर्सों और 4000 चिकित्सकों की नियुक्ति की शीघ्र व्यवस्था की जाएगी। कोरोना संक्रमण से मुक्त हुए लोगों के द्वारा प्लाज्मा दान करने पर हरेक को 5000 की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। सुशांत के फ्लैट की ईएमआई भरवाने की खबर पर अंकिता लोखंडे ने दिया जवाब। ऐसी खबरें मीडिया में आने लगी थी कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में जांच कर रही ईडी ने खुलासा किया है कि सुशांत अपनी एक्स गर्लफ्रेंड अंकिता लोखंडे की फ्लैट की ईएमआई भर रहे हैं। इस खबर के सामने आते ही अंकिता पर कई सवाल उठने लगे थे। अब अंकिता ने सबूतों के साथ सफाई दी है। अंकिता ने सोशल मीडिया पर फ्लैट के कागज और अपने अकाउंट से हर महीने कटने वाली उसकी किस्त का ब्यौरा जारी कर दिया है। अंकिता ने बताया कि वे इस फ्लैट की किस्त खुद भर रही हैं और इस फ्लैट की कीमत 1 करोड़ 35 लाख रुपए है। अंकिता ने सबूतों को पेश करते हुए ट्वीट किया कि यहाँ मैं सभी सबूतों पर विराम देती हूँ, सभी अटकलों पर विराम देती हूँ। यहाँ मैं अपने फ्लैट की रजिस्ट्रेशन और जनवरी 2019 से मार्च 2020 तक की अपनी बैंक खाते की पूरा विवरण दिखा रही हूं। मैं इससे ज्यादा पारदर्शी नहीं हो सकती। सितंबर महीने से बिहार में खोले जा सकते हैं स्कूल। बिहार में कोरोना 1 लाख को पार कर चुका है, लेकिन ऐसी खबरें आ रही हैं कि अगर केंद्र सरकार स्कूल और कॉलेजों खोलने की अनुमति देती है अनलॉक 4 में, तो बिहार सरकार भी कई शर्तों के साथ सितंबर से स्कूल खोल सकती है। मिल रही खबर के अनुसार पहले चरण में 33% छात्रों के साथ 10 से ऊपर के स्कूलों और कॉलेजों को खोलने की अनुमति मिल सकती है। वहीं छठी से 9वीं कक्षाओं को खोलने की अनुमति दूसरे चरण में दी जा सकती है। यहाँ पर स्पष्ट कर दूं कि यह केवल खबरें हैं, सरकार का अभी इस पर कोई आदेश नहीं आया है। आईपीएल के शुरू होने से 10 दिन बाद इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी होंगे शामिल। यूएई में 19 सितंबर से शुरू होने वाले आईपीएल 13 में ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के खिलाड़ी आईपीएल शुरू होने के 10 दिन बाद शामिल होंगे, क्योंकि 7 से 16 सितंबर तक ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच सीमित ओवरों की सीरीज होनी है। लेकिन क्योंकि टीम से जुड़ने से पहले उन्हें क्वारंटीन के नियम का भी पालन करना होगा, इसलिए दोनों देशों के खिलाड़ियों को टीम से जुड़ने में 10 दिन का वक्त लग जाएगा। आपको बता दें कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के 29 खिलाड़ी इस बार आईपीएल में खेलते नजर आएंगे।
IPL 13 की स्पॉन्सरशिप के लिए टाटा समेत कई कंपनियां लगी होड़ में। IPL के स्पॉन्सरशिप से इस साल के लिए वीवो को हटने के बाद IPL 2020 के स्पॉन्सरशिप के लिए देसी कंपनियां सहित कई विदेशी कंपनियों में होड़ लगी हुई है। मिल रही खबर के अनुसार टाटा समूह, अनअकैडमी, ड्रीम 11 और बायजूस ने IPL title अधिकारियों के लिए EOI जमा करा दिए। बोली के लिए आखिरी तारीख 14 अगस्त तक थी। 18 अगस्त को यह फाइनल हो जाएगा कि इस साल IPL का स्पॉन्सर कौन होगा। हालांकि माना जा रहा है कि टाटा समूह की टाटा सन्स इस रेस में सबसे आगे है। बिहार में कोरोना से जान गंवाने वालों को 4 लाख का मुआवजा, चाहे जांच किसी भी किट से हुई हो। बिहार में एंटीजन किट से संक्रमित पाए जाने वाले कोरोना मरीजों की जान गंवाने पर भी आर्थिक मुआवजा मिलेगा। स्वास्थ्य विभाग राज्य में कोरोना संक्रमण की जांच अलग अलग माध्यमों से कर रहा है। ऐसे में स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने स्पष्ट किया कि एंटीजन जांच में भी पॉजिटिव का मतलब पॉजिटिव होता है। एंटीजन किट से भी जांच में संक्रमित मरीजों की पहचान की जाती है। ऐसे में नियमानुसार एंटीजन जांच में संक्रमित पाए गए सभी मरीजों की यदि जान चली जाती है तो उसके आश्रितों को भी मुआवजे की राशि दी जाएगी। आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा कोरोना से जान गंवाने वालों को मुख्यमंत्री राहत कोष से 4-4 लाख रुपए का मुआवजा देने की तैयारी की जा रही है। वहीं जान गंवाने वालों में शामिल डॉक्टरों को 50 लाख की बीमा राशि देने को लेकर कार्रवाई की जा रही है। अभी तक के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।